नमस्कार विद्यार्थी मीत्रों सक्सेस इंस्टिटूट ओफ एच्यूकेशन ना ओन्लाइन वीडियो लेक्चर माँ आपनो स्वागत छे आजे आपडे धोरण दस्तना विशे विग्णान मा प्रक्राण बे एसेड बेज अनेक सार एनो बिजो भाग जोवानों छे पहलो भाग जोवाग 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 जोव सोडियम हाइड्रोक्साइड ना मिश्रण ने गरम करो आ द्रावण ने गरम करता हाइड्रोजन वाईव छुटो पड़े छे आज ये प्रक्रिया छे तमने निचे दर्सावी छे तमें जोही सको छो ज्याड़े निले जिंक वत्ता एने ओएच लेके सोडियम हाइड्रोक साय तो एमा थी तमें जवनी बाचु जोई सको छो बने चे सोडियम जिंकेट एने टू ज्याड़े नोटू वत्ता हाइड्रोजन वायू छुटो पड़े छे एसीड साथे ज्यारे प्रक्रिया थती हती त्यारे आपड़े द्रावनने गरम करवानी जरूर पड़ती नती परन्तु धातू ओनी बेज साथे प्रक्रिया करावा माटे आपड़े एने गरम करवू पड़ से त्यारे आपड़े आपड़े एमा थी हैड्रोजन वायू मड़ बे सोडियम, बे ओक्सीजन औने बे हाइड्रोजन इटला माटे एनने ओएच नी आगड बे मेक्या छे जहना काणे समीकरण संतुली थाए आगड विजा प्रस्टना ने उपड जैशू तो अहीं तमें स्क्रीन उपड जोई सको छो HNO3 औने CH3COOH लख्यू छे आब बनने एसीड जे छे एवा एसीड छे जे धातो साथे प्रक्रिया करीने हाइड्रोजन वायू उत्पन करता न थी आपडे आनिपला जोई तो खे एसीड जेएचे धातो साथे प्रक्रिया करीने हैड्रोजन वायू उत्पन करता न थी कारण के आप बनने एसीड प्रबड ओख्यीडेशन करता छे आपडे जोई एसीड अने धातू वच्चे नो संबंद એસીડની ધાતુ સાથે ની પ્રક્રીય થી હેડ્રોજન્વાયું મુક્ત થાઈ છે जेमके हाइड्रोक्लोरिक एसीड औने मन्द सल्फियूरिक एसीड हाइड्रोक्लोरिक एसीड एतले HCl औने मन्द सल्फियूरिक एसीड एतले H2SO4 आ बन्ने माथी कुई पण ऐसेड होई धातु एनी साथे प्रक्रिया करे त्यारे आपनने हैड्रोजन वा्यू मड़े छे परन्तु अमुख एसिड एवापण छे जह माँ ऐसेड नी धातु साथे प्रक्रिया थी हैड्रोजन वाईू मुख तो न थी अने A, B, Acid में तमने लखेने आप्या छे HNO3 एटले के Nitric Acid CH3COOH एटले के Acetic Acid Nitric Acid अने Acetic Acid Oxidation करता छे ते थी Oxidation करता होए एना काराने H2 नी पाछड O लागी जाए एटले बनी जासे H2O Oxidation करता है एटले सामे वाडानू जे Oxidation करे ते आने Oxidation के आवे एना पछे जोईसू तटस्थी करान जे रासा एनेक प्रक्रिया मा Acid अने 22 वच्चे प्रक्रिया थाई कसार अने पाणी बने ते प्रक्रिया ने तटस्थी करान करे छे एनों समीकरण में या दर्साविव चे तमें जोई सको छो NaOH एटलेके sodium hydroxide जे 22 छे प्लस HCl एटलेके hydrochloric acid आ बनने वच्चे प्रक्रिया थाई छे अने NaCl बने छे जे कसार छे अने H2O एटलेके पाणी नो अनू छुटो पड़े छे तो या तमें जोई सको छो के 22 अने acid वच्चे प्रक्रिया थाई कसार अने पाणी बने छे एना पछी नो प्रश्ण जोए धात्वीय ओक्साइड धात्वीय ओक्साइड एटलेके धातूना ओक्साइड कोई पन धातूनी पाचा जारे oxygen जोईन थाई छे तेरे धात्वीय ओक्साइड बने छे तो जे धात्विय ओक्साइड जे छे ए बेज ना गुणधर्म धरावे छे धात्विय ओक्साइड ने पानी मा अगार्ता ते बेज बनावे छे ते थी तेमने बेजिक ओक्साइड पं कहे छे उदार अना पहाछे धात्वय ओकिसाईड ना जयमकों के कौपर, मेगनेसियम, केलसियम, अब दी धातों उछे पण एमनी पाचे अख्सीजन जोड़ा आछे ले Cu, O, कौपर ओकिसाईड, मेगनेसियम ओकिसाईड, केलसियम ओकिसाईड आ बधा जे छे ए धात्विय ओक्साइड छे अने बेज तरीके वर्ते धात्विय ओक्साइड नी एसीड साथे प्रक्रिया करता एक सार अने पाणी बने छे कारण के धात्विय ओक्साइड एक प्रकार्णों बेज अच्छे बेजनी एसीड साथे प्रक्रिया करो तोक सार अने पाणी बने जी आपणे तटस्तिकरण मा जोई गया चीए एनो एक उदारन पने या आप्यों छे तमें जोई सको छो CuSO4 एले कौपर ओक्साइड वत्ता H2SO4 एले धात्विय ओक्साइड नी एसीड साथे प्रक्रिया करी छे अने बने छे कौपर सलफेट CuSO4 अने पाणी नो अनू छुटों पड़े छे H2O एना पच्छी जोई आपड़े तो कि अधात्विय ओक्साइड या मैं किटलक स्क्रीन उपर उदारन आप्या छे तमें जोई सको छो अहिया जे उदारन छे SO2, Cl2O7, CO2, N2O5 आप बद्दा ज अधात्विय ओक्साइड छे धात्विय ओक्साइड जो बेज तरीके वर्थे तो अधात्विय ओक्साइड जे छे ए एसेड तरीके वर्थे छे जोई ये अधात्विय ओक्साइड वी से अधात्विय ओक्साइड एसेड ना गुण धर्मो धरावे छे अ धात्वियो ओक्साइड ने पाणी मा ओगारता ते एसिड बनावे छे तेथी त्यामने एसिडिक ओक्साइड पन कहे उदारण तमे जोई सको छो नीचे अ धात्वियो ओक्साइड नी बेज साथे प्रक्रिया करी कांके अ धात्वियो ओक्साइड जे छे ए एसिड तरीके वर्ते छे तो एनी तम्हें बेस साथे प्रक्रिया करो एलेक सार अने पाणी बने एनू पड में एक उधार अने या दर्सावियू छे CAOH2 एलेके केलसियम हाइड्रोकसाइड जे चुनानू जे नित्रियू पाणी छे ए दर्सावे छे त्यानी CO2 एटलेके अधातू ना ओकसाइड साथे प्रक्रिया करता बने छे CACO3 एलेके केलसियम कार्बोनेट अने पाणी नो अनू छुटो पड़े छे या CAOH2 छे बेस तरीके वर्ते छे वत्ता CO2 जे छे एलेके अधातू नो ओकसाइड जे छे एए एसेड तरीके वर्ते छे अने CACO3 एकसार मा गणी सू अने H2O ने आपणे पाणी मा गणी सू एना पचिनो प्रश्ण के एसेड अने बेजना जलियत द्रावण मा थता विद्यूत वहन नो अभ्यास अई एक आकरूती में रजू करी छे तमें जोई सको छो के बीकर छे एनी अंदर मंद HCL नो द्रावण छे नीचे एक रबड नो बूच लगावलू छे एना उपर बेख ली फीट करेली छे जी एक भी जाने अडे नी तीरी ते राखेली छे अने बन्ने माथी एक तार पसार थाए छे तार ना छेडा 6 वल्ट नी बेटरी एक बल्ब अने स्वीच साथे कनेक्टेड छे हवे आपड़े चेक करवानों छे कि HCL जारे छे त्यार बल्ब प्रकासित थाई छे बेटरी एले वीच कोस छो वल्ट वीच कोस लखे यो छे ए बेटरी दरसावे छे तो यह तमें जोई सको छो आकरूती मां कि बल्ब मां से श्पीडा रंगनी लाइट जियो देखाई छे जेनों और्थसु थयो के HCL माथे विद्यूत प्रवा पसार थाई छे एवीर थे HCL पछे आपड़े H2SO4 एले के मंद सल्फिरिक एसीड C6H12O6 एले के गलुकोज C2H5OH एले के इथेनोल NaOH एले के सोडियम हाइड्रोकसाइड CAOH2 आप बद्दानु द्रावण आपड़े ल लिदू छे एवीरितना वारा फर्ते ये बिजा बदा द्रावणों लैने पन चेक करवानू छे अन्या आपड़े जोवानू छे के कया द्रावण नी अंदर बल्ब प्रकासित थाई छे तो इहां आपड़े प्रयोक करता आपड़े जानवा मड़े के C6H12O6 एले के गलु ये ना जे चार छे HCl, H2SO4, NaOH, CaOH2 ए द्रावण नी अंदर बल्ब प्रकासित थाई छे जोई लेए के HCl तो बल्ब प्रकासित थाई छे एनू कारण सू छे तो के एनी अंदर विद्यूत प्रवा पसार थता H प्लस आयो नो मुक्त थाई छे विद्यूत प्रवा ना वहन माटे आयोनो जहाब दार छे जे द्रावण नी अंदर आयोनो मुक्त थता आसे ए बद्दाज द्रावण विद्यूत प्रवानों वहन कर से अने जे द्रावण नी अंदर आयोनो मुक्त थता नही होई ए द्रावणों विद्यूत प्रवानों बिजु जो H2SO4 एमा पन बल्ब प्रकासित थाई छे कारण के एनी अंदर पन H प्लस आयोनों मुख्त थाई छे। परन्तु ग्लुकोस अने आलकोहल आ बन्ने मा बल्ब प्रकासित थातो नथी। एनो अर्थ ए थायो के ए बन्ने द्रावण मा मुख्त आयोनों छे नई। एना पछी तमे जो एने OH बल्ब प्रकासित थाई छे कारण के एनी अंदर OH माइनस आयोनों मुख्त थाई छे। बल्बन्नू प्रकासित थाई सुच्वे छे के द्रावण मा थे विद्यूत प्रवा वही रहयो छे। द्रावण मा विद्यूत नों वहन कोना द्वारा थाई छे। तो के द्रावण मा विद्यूत नों वहन आयनों द्वारा थाई छे आपड़े जोय। के ग्लुकोज अने इथे नोल मा आयनों मुक्त थाया नहीं तो यह माथे विद्धुत प्रवानु वहन थायू नहीं एसेडिक अने बेजिक गुण दर्मों माटे जवाबदार आयन लखो तो यहाद राग जो के असेडिक गुण दर्मों माटे ह प्लस अने बेजिक गुण दर्मों माटे ओ एच माइनस आयन जवाबदार छे ग्लुकोज अने इथे नोल ना दरावन मा बल्ब प्रकासित थायो नथी जे सुचवे छे के बन्ने दरावन मा विद्यूत प्रवा पसार थायो नथी एटले के आ बन्ने सैयो जनो ह प्लस के ओ एच माइनस आयन उत्पन्न थता नथी जेम के निश्यंदित पाणी मा थी विद्यूत प्रवा पसार थतो नथी केम तो के कारण के तेनी अंदर मुक्त आयनों हता ना थी निश्यन्दित पाण इटले सोटका सुद्ध पाणी आयन इटले सुपेला एस समझे जेमके HCl छे तो एमा बे आयान छे H प्लस वत्ता C L माइनस इवधना N A C L नुस्वधाण छे तो अहिया C A प्लस टू आयन छे औने ह्स मायनस प्रण आयन छे H 2 S-O 4 मा H प्लस अने S-O 4-टू ए आयन तरOff देले एक सज मझे तम misconceptions हरै भाग पाड़ो તેરે એમાથી આપણને આયાન મળચે એસીડ વતા પાણી એસીડ ની અંદર જેરે પાણી ઉમેરવામાં આવે છે તેરે કઈ પ્રક્રીયા થાય છે એ જોઈએ એસીયેલ માં પાણી ઉમેર્તા હઈડ્રોજન આયનો ઉદભવે છે પાણીની ગેર હાજરીમાં એસીયેલ ના અણું માથી એસીયેલ આયનું અલીકરણ થઈ સક્તું નથી એસીયેલ માથી એસીયેલ પ્લસ ત્યારે જલગ પડે જારે એમાં આપણી ઉમેરીશું પાણી માં એસીડ ઉમેર્તા નિચે મુઝા પ્રક્રીયા થાય છે તમે જોઈ સકો છો એજ સીએલ છે એમાં પાણી ઉમેરીં છે તો એમાં થી એજ પ્લસ અને સીએલ માઈનો અલગ પડ્યા છે આની પેલા આપણે આગળ જોયું તુકે એજ પ્લસ જે છે એસીડ નો ગુણ્દરમાદર સાવે છે હેડ્રોજન આયનો હમેસા એસ્ત્રીઓ પ્લસ અથવા એજ પ્લસ સ્વરુપે હોય છે એસિડ પાણી માં આપ બંને આયનો આપે છે પેલા એજ પ્લસ આયન આપશે ને એજ પ્લ્સ સાથે જોડે જસે પાણી ઉમેડ તા હઈડ્રોક્સાયન એટલે ઓએજ માઈનસ આયન તમે યાદ રાગ જો ઓએજ માઈનસ આયન ઉદ્ભવે છે એની પ્રક્રીયન નિચે મુજબ મે દર્સાવી છે તમે જો ઇસાગો છો પેલીજ પ્રોસેસ કે ને ઓએને અંદરો પાની ઉમેરું છું તેમાથી ને પ્લસ વત્તા ઓએજ માઈનસ અલગ પડી છે એવીજ ઇત્ના કે ઓએજ ત્વાજ છે તો અહીયાં તમે દરીક જેગેએજ સકો છો ઓએજ માઈનસ આયન અલગ પડે છે એટલેકે બેજ માટે ઓએજ માઈનસ આયન એના પછીનો પ્રશ્ના છે કે મંદણ પ્રક્રીયા કોને કયએજ છે સમજાઓ તો મંદણ એટલે એસિડ અને બેજ જે પાની ઉમેરવાની જે પ્રક્રીયા છે એને મંદણ કેવાય જોઈ એલે યે વ્યક્યા મુજબ બેજ મેંદે તમે પાની ઉમેરો તોએ મંદ બેજ બેજ બની જઈ દાખળા તરી કે સાંદ્ર એચે નો થી કે એચ્ટુ એસો ફોર ને સાંદ્ર એડલે પાની વગરનું નેટ્રિક એસીડ કે મંદા સલ્ફીરિક એસિડ ને પાની માં ખૂબજ ધીરે ધીરે સતત હલાવતા રહીને સાંદ્ર એચે નો થ્રી કે એસ્ટુ એસો ફોરની સાંદ્રતા ઘટે છે અને છે વટે દ્રાવણ મંદ બને છે એના પછી નો પ્રશન છે ટુંકુનાદ લખો પી એચ માપક્રમ પોટેન્સ એટલે કે સક્તી સૂચુવે છે પી એચ માપક્રમ દ્વારા આપણ જીરો એલેકે ખુબત એસેડિક થી અને સાથ્થી તમે જેમ વત્તા જસો એમ દ્રાવણ બેજિક બંતું જાય પરંતું સાથું ઉપર દ્રાવણ તટાસ્ એટલે એસેડીક સવભાવવદે અને એસેડીક સવભાવવદે એટલે એની pH ગટે એલે જેટલી ઓછી pH એટલુ દ્રાવણ વધા દાઇરેક જે છે એદ્રાવણ ની pH માપી સકો છો જેમ pH નું મુલ્ય સાથ્થે ચવત્સુદી વધે તેમ દ્રાવણ માં એસિડીક બને જમણી બાજુ જેએ તો દ્રાવણ બેજિક બને ડાબી બાજુ જેએ તો દ્રાવણ જેછે એસિડીક બન્શ સામાનેરીતે પીએચ માપફા માટે સારવત્રિક સૂચક વડે સંસેચિત પેપરનો ઉપ્યોક થાય છે સંસેચિત અને તટાસ્તસે ત્યારે લીલા જેઓ સેજ રંગાશે આ તમે કલર તમે જોઈ સકો છો જેમ હઈડ્રોન્યમ આયન એક આવસ્તુ પણ યાદ રાગજો હઈડ્રોજન આયન જે છે એચ પલસ એને હઈડ્રોનિયમ આયન જેમ હઈડ્રોન્યમ આયન ની સંદ્રતા વધુ તેમ એસે ડિકતા પણ વધુ અને એસે ડિકતા જેમ વધુ તેમ પીએચ સરવતરીક સૂચક એ કટલાક સૂચકોનું મિસરણ છે તેનો ઉપયોકકરીને દ્રાવણ માં હઈડ્રોકસિલ કે હઈડ પણ મેયે તમને રજુકરીં છે કે તમે જોઈ સકો છો આદનાા લેક્ચર માં આપણે અહ્યાં સુધી રાખીએ છીએ તમે અને કોલ કરી છે તમે મને કોલ કરી સકો છે .